So hi everyone welcome to new video new blog और ये जो वीडियो है बहुत लंबा हो सकता है तकरीबन 60 मिनट्स का है हो सकता है। आ, मुझे अभी नहीं पता है मैं कितना बात करूँगा और कितना एक्सप्लेन करूँगा। क्योंकि इसलिए हो सकता है इसके पीछे का रीज़न ये है कि मैं इस वीडियो में ऑलमोस्ट सारी चीज़ें आपको बता दूँगा कि Ausbildung कैसे मतलब क्या क्या है Ausbildung जैसे कि आपको ए वन से मैं मेरा एक्सपीरियंस मैं बता रहा हूँ। ए वन से लेके प्लेसमेंट मिलने तक, यहाँ तक आने तक कैसा क्या हुआ और आपको क्या हेल्प मिल सकती है। मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए इसके बारे में, लेकिन अभी बहुत सारे लो, लोगों ने नए मतलब नए हैं चैनल पे तो उनको, उनके लिए I think ये हेल्पफुल हो सकता है। और जो भी अभी स्टार्ट कर रहे प्रिपरेशन जो ए वन में है या बी वन में है, उस लेवल पे आपको वो हेल्प हो सकती है। तो अगर आप ए वन अगर आप बी वन में है तो आप स्किप करके भी देख सकते हो। ऐसा नहीं कि आपको फ़र्स्ट मतलब अगर आपका ए वन है तो ऑब्वियसली आपका ए वन हो गया है तो अब ऑब्वियसली आपको हेल्प नहीं होगा ए वन का कंटेंट सो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने जब डिसाइड करा था कि मुझे Ausbildung करनी है, जब मैंने एक डिसीज़न लिया कि मुझे इस कोर्स के लिए जाना है, तब मुझे नहीं पता था कि Ausbildung क्या होता है ऑब्वियसली क्योंकि मुझे सिर्फ़ ये लगता था कि ये तीन साल का प्रोग्राम है और इसमें study plus study plus work का सीन है। तो उसका जो नाम है ना ये Ausbildung ये मुझे नहीं पता था, तब मुझे बोलने भी नहीं आता था ये Ausbildung क्या होता है। तो मैंने रिक्वायरमेंट्स देखी उसकी क्या है जैसे कि बी वन चाहिए था, उसमें भी बहुत सारे कन्फ्यूज़न था, जैसे कि अभी बहुत सारे लोगों को होता है कि ए टू में हो जाता है बी वन ही चाहिए, या सर्टिफिकेट कौन सा चलेगा ड्यूलिंगो से भी हो जाता है, या फिर ऐसी बहुत सारी चीज़ें मेरे दिमाग में भी चल रही थी कि कैसे करना है, क्या करना है। लेकिन फिर मैं जब ए वन स्टार्ट करी मैंने मैंने I think बहुत सारे वीडियोस में बोला है कि मैंने ए वन डायरेक्टली यूट्यूब से सीखी थी। बहुत सारे चैनल्स हैं वहाँ से मैंने यूट्यूब ऑनलाइन ही मतलब जैसे कि इंटरनेट पे सर्च कर लिया, अगर कोई डाउट है तो। ऐसे ही मैंने सीखी थी ए वन और लेकिन इसका डिसएडवांटेज भी ये था कि मैंने जो मेरे ग्रामर के जो बेसिक्स है वो इतने अच्छे नहीं हो पाए यूट्यूब से लर्न करने की वजह से क्योंकि कोई चेक करने के लिए नहीं था कि क्या मैं, मैं क्या मिस्टेक्स कर रहा हूँ या फिर आ, क्या चीज़ें मैं मिस आउट कर रहा हूँ। इसके लिए क्लास बेटर होता है और अगर आप मतलब यूट्यूब से अगर आपकी आपको मिस्टेक्स पता चल रहे हैं आपको वो सब चीज़ें हो रही है तो ठीक है विदाउट क्लास लेकिन ए वन यूट्यूब से मैंने करी थी I think thirty days या फोर्टी डेज़ में मेरा कंप्लीट हो गया था वो सब। और मैं बहुत मतलब ऐसे यूट्यूब पे हर लेसन को बार बार देखता था, हर वीडियोस को या फिर जो भी उसके जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं स्टार्टिंग के जो वर्ब्स है या फिर इतने वर्ब्स नहीं होते स्टार्टिंग में, लेकिन जो भी छोटे छोटे वर्ब्स है, फिर जो डेली यूज़ तो हम लोग यूज़ करते हैं, उन सारी चीज़ों पे वो कैब जो नॉर्मली हम लोग घर में यूज़ रोज़ बात करते हैं, कौन सी वोकेबलरी यूज़ करते हैं, उन सारी चीज़ों पे मैंने फोकस करा था। और इन सब चीज़ों की बहुत हेल्प होती है जब आप आगे जाते हो ए टू में जाते हो बी वन में जाते हो ना, तब आपको बहुत हेल्प होती है। इवन आप जहाँ जब यहाँ पे आओगे, आप मोस्टली ए वन ये ए टू का ही यूज़ करोगे, क्योंकि बी वन का ग्रामर यहाँ पे भी कोई यूज़ नहीं करता। ऑब्वियसली मतलब लोग करते हैं यहाँ के नेटिव स्पीकर्स लेकिन इतना ग्रामर आप नहीं देखते हो लोग, देखते लोग यहाँ पे जब फास्ट में फास्ट बोलते हो आप, इतना ग्रामर कोई चेक नहीं करता। कोई मिस्टेक्स हो भी जाती है तब भी चलता है। क्योंकि जैसे कि हम लोग हिंदी में बात करते हैं, इंग्लिश में किसी का ग्रामर इतना अच्छा नहीं होता, लेकिन फिर भी हम लोग बात करते हैं। तो वैसे ही जर्मन का भी है, बस वो एग्ज़ाम के लिए आपको ग्रामर इम्पोर्टेंट है। अगर आप अच्छे से बात कर रहे हो, अगर आगे आगे वाला आपको समझ पा रहा है तो इतना ग्रामर आपका परफेक्ट होना चाहिए, ऐसा नहीं है। तो फिर ए वन मैंने ऐसा ही करा, जैसे कि ए वन का मैंने एग्ज़ाम नहीं दिया था, मैंने डायरेक्टली बी वन का एग्ज़ाम दिया है। और आप भी वैसे कर सकते हो, क्योंकि एग्ज़ाम का जो फ़ीस है वो फिर आप सेव कर सकते हो। ए वन का मोस्टली फ़ीस होता है कि फिफ्टीन के होता है मोस्टली जो प्राइवेट क्लासेस है इंस्टीट्यूट है उसमें। गोएथे इंस्टीट्यूट का आई थिंक थोड़ा सा ज़्यादा है, आप आपके हिसाब से देख सकते हो कौन सा ज्वाइन करना है आपको, कौन सा आपके लिए बेहतर है और समझने में। आप ऑनलाइन भी ज्वाइन कर कर सकते हो या फिर ऑफलाइन भी कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है एक्चुअली, दोनों के प्रोज एंड कॉन्स है, आपको देखना है कि आप किसमें बेहतर समझ पाओगे। और फिर ए वन आपको कंसिस्टेंटली मतलब रोज़ एक एक या दो घंटे देने ही है, तभी हो पाता है ये जर्मन लैंग्वेज का सीन, वरना फिर बहुत डिस्टर्ब हो जाता है। क्योंकि मैं कैसे करता था, मैंने एक यूट्यूब पे मैं बहुत सारे वीडियोस देखता था और फिर जो भी मतलब जो भी टॉपिक है, रोज़ एक टॉपिक पे कंसंट्रेट करके वही टॉपिक के बारे में सेंटेंस की प्रैक्टिस करना, फिर वर्ब्स या फिर वर्ड्स, नए नए वर्ड्स ढूंढना उसके बारे में, और फिर जो रीडिंग की प्रैक्टिस है, जैसे कि अल्फ़ाबेट स्टार्टिंग में कैसे किस कौन से अल्फ़ाबेट को क्या प्रोनाउंसिएशन है, उसके बाद मतलब उसकी जो प्रैक्टिस है वो इम्पोर्टेंट होती है फर्स्ट ए वन में। तो आप अगर उस पर फोकस करते हो तो आपको बाद में जब आप ए टू बी वन में जाते हो तो जो ग्रामर है उस पर आप ज़्यादा फोकस कर पाते हो, क्योंकि आपका जो बेसिक है वो कम मतलब अच्छा हो जाता है अगर आप अभी इसी चीज़ पे फोकस करोगे तो। फिर जो नंबर्स है, क्योंकि नंबर्स और अल्फ़ाबेट्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि उसके बिना आप आगे नहीं पढ़ पाते ना। और जो भी प्रोनाउंसिएशन है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है, जो जैसे कि उमलाउट है, उमलाउट का क्या यूज़ होता है, वो सब चीज़ें आपको फोकस करना है, तभी वो आगे जाके आपको हेल्प करेगा। तो थर्टी फोर्टी डेज़ में आप अगर आप अच्छे से रोज़ प्रिपरेशन कर रहे हो, रोज़ फोकस कर रहे हो, और आपने एक पार्टनर भी ढूंढ लिया है अगर प्रैक्टिस करने के लिए, बात करने के लिए, जैसे कि जो ग्रीटिंग्स होती है, गुटन मॉर्गन, गुटन टाग, ये सब, वो आप रोज़ प्रैक्टिस करो। तो इसमें कैसा है ना, आप उस जोन में चले जाते हो कि हम लोग रोज़ प्रैक्टिस कर रहे हैं और फिर वही घूमता रहता है जर्मन जर्मन। तो आपको एक वाइब आती है कि हम लोग पढ़ रहे हैं या फिर कुछ प्रिपेयर कर रहे हैं, तो ऐसा था। और फिर जब आप ए टू, अभी अब ए टू जा रहे हो तो ए टू में कैसा था मेरा, मैंने प्राइवेट क्लास ज्वाइन किया था और फिर ए टू में जो टीचर थे वो ए टू ए टू का ग्रामर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बी वन से भी मैं कहूँगा ए टू का ग्रामर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ए टू में आप जो ग्रामर सीखते हो उससे आप एक सेंटेंस बना पाते हो और फिर वो ही सेंटेंस आप जो जब श्राइबन में जब लिखोगे एग्ज़ाम में वही आपको इम्पोर्टेंट हो जाता है और उसी ग्रामर की वजह से आपको मार्क्स मिलते हैं, या फिर आप समझ पाते हो क्या बोल रहा है सामने वाला, या फिर जो लिखा है एग्ज़ाम में पेपर में वो आप पढ़ पाते हो। तो इसके लिए ए वन का जो ए टू का जो ग्रामर है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वर्ड्स उसमें बहुत सारे है ए टू में, वो आपको प्रैक्टिस करने, लेकिन जो फोकस है वो आपका ज़्यादा ग्रामर के ऊपर होना चाहिए ए टू में। और जो बेसिक चीज़ें हैं जैसे कि बहुत सारे बहुत सारे जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्रामर्स है उसमें बहुत सारी कंडीशंस होती है, जैसे कि वर्ब्स आगे जाता है फिर पीछे आता है, ऐसी मतलब बहुत सारी चीज़ें अगर डिटेल में आपको, अगर आप क्लासेस कर रहे हो, अगर पढ़ रहे हो जर्मन, तो आपको समझ में आएगा। और इस ये जब आप सारी चीज़ें आप कर रहे हो, रोज़ एक या दो घंटे पढ़ रहे हो, उसमें क्या होता है आप जल्दी बोर हो जाते हो, तो उसमें आपको कंसिस्टेंसी कैसे मतलब कैसे मेंटेन करनी है, तो फिर आपको बहुत सारी चीज़ें करनी है, जैसे कि जर्मन फिल्म सब देख सकते हो, या फिर जो भी आपके मतलब क्लास में प्राइवेट क्लास में अगर ज्वाइन करते हो आप तो आपके बहुत सारे फ्रेंड्स बन जाते हो, फिर आप ग्रुप बना सकते हो, व्हाट्सएप पे चैट कर सकते हो या फिर बात कर सकते हो। तो इन सब चीज़ों को अगर आप देखते हो ना तो फिर एक माहौल बन जाता है और फिर आप आगे बढ़ते हो और फिर आपको बोर भी नहीं होता। क्योंकि अगर आप उसमें दस या बारह दिन का अगर गैप हो गया तो फिर आपको सारी चीज़ें फिर से रिपीट करनी पड़ती है, क्योंकि आपको समझ में नहीं आता फिर क्या चल रहा है। आपको क्लासेस कभी नहीं मिस करने उसके। और फिर जो आपका जो स्टडी जो भी शेड्यूल है आपका, आप फाइव सेंटेंस हर रोज़ पढ़ रहे हो या फिर ट्राई कर रहे हो लिखने का, ये जो जो भी आपका शेड्यूल है वो आपको हर रोज़ फॉलो करना है जो आप करते आ रहे हो। क्योंकि इसका कोई स्पेसिफिक तरीका नहीं कि अगर आप ऐसे करोगे वैसे करोगे तभी आपका हो जाएगा। बस इसका यही है कि आपको कंसिस्टेंसी मतलब मेंटेन करनी है जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं होता है। उन सब चीज़ों पे फोकस करना है। जो भी ग्रामर है ए टू का उस पर अगर आप मतलब जैसे कि मैं फॉलो करता था, मैं ए टू में टेन सेंटेंस हर रोज़ लिखता था और फिर वही टेन सेंटेंस को क्लास में जाके टीचर से आप करेक्ट करते हो और फिर उसमें जो मिस्टेक्स कर रहे हो वो अगले दिन नहीं करनी है। ऐसे अगर आप तीस दिन भी करते हो तो ना आपको बहुत सारा मतलब बहुत सारी हेल्प हो जाती है। जैसे कि मैंने पिछले वीडियोस में बोला है ये चीज़ कि अगर मैं वही फॉलो करते आ रहा हूँ, मतलब बी वन तक करते आ रहा था, और अगर मुझे अगर मैं फ्यूचर में भी German language B two C one तक मतलब ट्राई करूँगा तो मैं यही रूल फॉलो करूँगा, क्योंकि मुझे यही बेहतर लगता है ग्रामर इम्प्रूव करने के लिए।
तो ए टू का वही है, आपको ग्रामर पे फोकस फोकस करना है और फिर वोकेबलरी का जो आपका, जैसे कि आप ए वन में थोड़ी बेसिक वोकेबलरी पढ़ रहे थे तो ए टू में जाके आपको थोड़ा और जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स है उसमें जाना है, क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा एक्सपोजर मिलेगा और आप ज़्यादा नए वर्ड्स लिख पाओगे, क्योंकि एग्ज़ाम में कैसा, जितना आप ज़्यादा न्यू वर्ड्स या फिर डिफ़िकल्ट वर्ड्स लिखते हो आपके लेटर में तो आपको उतने अच्छे मार्क्स मिलने की एक पॉसिबिलिटी हो जाती है कि आपने अच्छे वर्ड्स लिखे हैं। आपको स्पेलिंग के स्पेलिंग्स के ऊपर भी ध्यान देना है, मिस्टेक्स नहीं करनी है, और वो मिस्टेक्स तभी आपको इम्प्रूव मतलब आपकी नहीं होंगे जब आप बहुत सारी प्रैक्टिस करोगे, आप ट्राई करोगे नई नई चीज़ें लिखने की। अगर एक सेंटेंस आप दो या तीन तरीके से कैसे लिख पाते हो, या फिर अगर जितनी ज़्यादा मिस्टेक्स करोगे उतने ज़्यादा आप सीखोगे जर्मन का जो भी ग्रामर है या जो भी वर्ड्स है लिखने की जब कोशिश करोगे तभी आप मतलब उसमें बेहतर बनते जाओगे। और मैं भी वही फॉलो कर, करता था। ये सब चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ, मैं ये सब चीज़ें फॉलो करता था। घर में मैंने ऐसे स्टिकर्स स्टिक किए थे, हर चीज़ को क्या बोलते हैं, या फिर जब भी मैं देखता तो मुझको वो मैं मतलब याद आ जाता था कि इसको ये बोलते हैं जर्मन में। तो ये सब चीज़ें आप कर सकते हो जिससे आप थोड़ा मोटिवेटेड रह पाओ कि उस चीज़ में जर्मन लैंग्वेज की। हर रोज़ आपको एक मोटिवेशन आ जाता है कि मेरे को Ausbildung करना है और फिर ये इस चीज़ की ही रिक्वायरमेंट है उसके लिए। तो ए टू में मैंने जब ए टू कंप्लीट किया तो ए टू का भी फिर मैंने एग्ज़ाम नहीं दिया था। जैसे जैसे बेसिक एग्ज़ाम दिया था बस, जो प्रैक्टिस के लिए होता है, जो क्लासेस में होता है वैसे एग्ज़ाम मैंने दिया था। ऐसा गोएथे इंस्टीट्यूट या फिर कोई इंस्टीट्यूट का एग्ज़ाम नहीं दिया था। और ए टू के ए टू के बाद मेरा कंसंट्रेशन थोड़ा बिगड़ गया था, क्योंकि फिर बाद में मेरे को ऐसा लगने लगा था कि Ausbildung में ए टू ही चाहिए या फिर ए टू में हो जाता है। तो जब आपको पता चलता है ना कि ए टू में हो जाता है या कुछ पॉसिबिलिटी है, तो फिर आप कंसंट्रेशन आपका मतलब फिर आप हट जाते हो उस चीज़ से कि आपका बी वन से फोकस चला जाता है। फिर आप प्लेसमेंट ढूँढने लग जाते हो या फिर एम्प्लॉयर को मेल भेजना, इन सब चीज़ों में लग जाते हो, तो फिर इतना आप कंसंट्रेट नहीं कर पाते हो, बहुत सारी चीज़ें आप भूल जाते हो। लेकिन आपको वैसा नहीं करना, क्योंकि बी वन रिक्वायर्ड होती ही है Ausbildung के लिए, ए टू में नहीं लेते, हंड्रेड में से एक और ले लेते कि कुछ अनएक्स मतलब केसेस होती है जिनको मिल जाता है ए टू में ही, तो लेकिन हर एक को नहीं मिलता। इसलिए आपको कॉन्सेंट्रेट बी वन का जब तक आपको सर्टिफिकेट नहीं मिलता तब तक आपको Ausbildung के प्लेसमेंट के उस फेज़ में जाना ही नहीं। आप सर्च कर सकते हो कि कैसा मतलब क्या लाइफ है Ausbildung के बाद, मतलब इन सब चीज़ों का आपका क्या, जिस फील्ड में जाना है उसके वर्ड्स है क्या, मतलब क्या माहौल है germany में, वो उन चीज़ सारी चीज़ों का देख सकते हो कि कैसी लाइफ है।
और फिर क्या जो कल्चर कैसा है, फिर कॉलेजेस कौन से है, कौन सी आपकी जो फील्ड्स की जो कंपनीज है वो के कौन सी कौन सी है, उन सारी चीज़ों का आप देख सकते हो। लेकिन आपको जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट नहीं करना है। मैं सजेस्ट करता हूँ ये चीज़, क्योंकि उसमें फिर अगर आपको रिजेक्शन आते हैं तो फिर आपका जो इंटरेस्ट है Ausbildung करने का वो भी चला जाएगा, अगर आप सीरियसली करना चाहते हो तो। हाँ, अगर आप ऐसी ट्राई कर रहे हो तो फिर आपके ऊपर है जो आपको मतलब ए टू ए वन से भी आप ट्राई कर सकते हो। तो ये सब चीज़ों बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि ए वन ए टू में कैसा होता है, बहुत सारे लोग छोड़ भी देते हैं, फिर आपका टाइम भी वेस्ट हो जाता है, पैसे भी वेस्ट हो जाते हैं, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है, ये बहुत लंबा प्रोसेस है, जैसे कि सात आठ महीने लग जाते हैं आपके सारे प्रोसेस में बी वन तक, या फिर उसके बाद आप एप्लीकेशन करते हो। तो ये डिसीजन लेना कि मुझे ये चीज़ करनी है, उसको फिर आप वही डिसाइड करके चलो कि आपको बहुत सारा टाइम जाने वाला है और बहुत सारे पैसे इन्वेस्ट होने वाले हैं। तो अगर उन सारी चीज़ों पे अगर आपको आपको पता है कि उतना टाइम लगने वाला है, तो फिर आपको बीच में आपका जो गोल है उससे हटना नहीं है, उसी पे फोकस करते रहना है। क्योंकि एक बार बीच में चले गए ए टू या बी वन में और पीछे भी नहीं आ सकते और आगे भी नहीं जा आगे जा सकते ऑब्वियसली, लेकिन पीछे नहीं आ सकते आप। तो इन सब चीज़ों पे आपको ये सब चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि आपको क्या करना है और क्या नहीं। तो जब आप मेरा ए टू ख़त्म हो गया था, फिर मैंने बी वन में जब गया था, मैं जैसे मैंने बताया कि थोड़ा मेरा कंसंट्रेशन इधर उधर हो गया था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं, ये सब चीज़ें इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है अभी, मुझे सिर्फ बी वन के सर्टिफिकेट पे फोकस करना है। तो मैंने फिर बी वन का जो प्रिपरेशन, जैसे मेरा ग्रामर बहुत अच्छा था ए टू या ए वन में, जैसे मैं ए ए टू का ग्रामर मैंने बहुत अच्छे से प्रैक्टिस किया था। तो जब मैं बी वन में गया तो, तो मैं बहुत सारे लेटर्स लिखने की स्टार्ट कर दी थी मैंने। जैसे कि मैं रोज़ एक या दो लेटर्स लिखता था और फिर वही करेक्ट करके आके इम्प्रूवमेंट करता गया मैं वैसे, क्योंकि सेंटेंस ए टू तक ठीक है, बी वन में आपको लेटर्स लिखने क्योंकि फिर वो इम्पोर्टेंट हो जाते, दस या बारह लाइन का एक लेटर होता, मतलब लिखना होता है आपको, उसमें क्या मिस्टेक्स हो रही है या दो तीन, जैसे कि आपकी मिस्टेक्स भी कम हो जाती है जब आप बहुत सारे चीज़ों को ट्राई करते हो और फिर उसको करेक्ट करते हो। तो फिर वोकेबलरी में मैंने इतना, मैं इतना अच्छा नहीं था वोकेबलरी में, अभी भी मुझे बहुत सारे वर्ड्स नहीं पता है, क्योंकि मैंने बस उसी चीज़ पे फोकस किया था जो मुझे एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। क्योंकि फिर आप जर्मन लैंग्वेज पूरी सीखने की कोशिश करोगे ना, फिर आपका बहुत टाइम चला जाएगा, क्योंकि इम्पोर्टेंट ये है कि आपको बी वन का सर्टिफिकेट चाहिए, तो उसके लिए क्या है वो इम्पोर्टेंट है। जैसे कि आपको एग्ज़ाम पास करना है तो एग्ज़ाम का क्या स्ट्रक्चर है, उसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आप फोकस करो। और जैसे कि मैं वर्ब्स के, मेरे पास हंड्रेड वर्ब्स थे जर्मन के, और मैं वही पढ़ता था रोज़, मैं बाकी वोकेबलरी नहीं पढ़ता था, क्योंकि मुझे पता था कि अगर वो हंड्रेड वर्ब्स आपको आते तो आप किसी भी एक्शन का जो कि जर्मन है वो आप लिख सकते हो, क्योंकि वर्ब्स इंपॉर्टेंट है किसी भी एक्शंस के लिए जो आपको लिखना है लेटर में। तो वर्ब्स अगर आपको पता है तो जो नेम्स है, जो बाकी के वर्ड्स है वो तो आपको मतलब ऐसे अगर आपके पास अच्छे खासे वर्ड्स का जो एक है, है तो वोकेबलरी का, तो आप वो सेंटेंस को बना सकते हो। या फिर जो छोटे छोटे ग्रामर्स है जैसे कि आर्टिकल्स होते हैं, देर, दी, दास, इन सब चीज़ों को, ये तो छोटी छोटी चीज़ें वो तो आपको सीखनी ही होगी और वो आप सीख जाते हो। ए टू या बी वन में आप वो सीख जाओगे। इवन ए वन में आपको थोड़ा मतलब पता चल जाता है कि आर्टिकल्स क्या होते हैं, अक्यूजेटिव, डाटिव, नॉमिनेटिव, ये सब चीज़ें आपको पता चल जाती है जब आप आ, मतलब स्टार्ट करते हो तो। तो इस पे स्टिक रहना है आपको, उन सब चीज़ों को यूज़ करना है सेंटेंस में, लेटर्स में। और फिर मेरे लिए हार्ड पार्ट था ह्योरन, क्योंकि मुझे उसमें बहुत कम मार्क्स आ रहे थे और मुझे ऐसा लगता था कि मैं वही फेल हो जाऊंगा, वही टाइल, क्योंकि उसकी जो प्रैक्टिस है ना उसको आपको रोज़ करना है, क्योंकि वो बहुत डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि आपको सुनना है और फिर उसका जो आंसर है वो लिखना है। और स्टार्टिंग में इतना ईजी नहीं होता कि आप जर्मन सुन रहे हो और उसके ऊपर जो क्वेश्चंस पूछे हैं उनका आंसर लिखना, ये बहुत डिफ़िकल्ट पार्ट होता है। लेकिन उसके लिए बहुत प्रैक्टिस आना, मतलब बहुत प्रैक्टिस करना ज़रूरी है, क्योंकि आपको रोज़ सुनना होता है। एक घंटे के लिए तो आपको सुनना ही पड़ेगा जर्मन रोज़, अगर आप बी वन में हो तो, तो भी आप थर्टी डेज के स्पैन में वो एग्ज़ाम कंप्लीट कर पाओगे। श्राइबन का जैसे मैंने बताया कि मैं लेटर लिखता था, और जो बाकी के जो दो टाइले लेजन और स्प्रेशन का, स्प्रेशन मेरे साथ बहुत सारे मतलब मैंने दोस्त बना लिए थे जर्मन, वो भी लोग एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे थे, तो मैं उनके साथ प्रैक्टिस करता था जो भी स्ट्रक्चर था उसका उस वक्त मेरे मेरे एग्ज़ाम के लिए। और फिर उसके बाद लेजन का तो ऑब्वियसली आप न्यूज़पेपर, आर्टिकल्स वो सब पढ़ रीड कर सकते हो। और फिर जब बी वन का पूरा आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाता है, फिर आप एग्ज़ाम प्रिपरेशन कर सकते हो। एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए जैसे मैंने पिछले वीडियोस में बताया था कि आपको एक फिफ्टीन क्वेश्चन पेपर का सेट मिलता है, और फिर उसके बाद आपको ये सब मतलब उसको हर हर रोज़ अगर आप वन क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हो ना तो बहुत अच्छा है, लेकिन आप एक या दो भी कर सकते हो, जैसे आपके ऊपर है आपको कितना टाइम है। तो उससे एक आपको एक आइडिया हो जाता है कि कैसे एग्ज़ाम होगा। और उसमें फिर आप एक चीज़ और ऐड कर सकते हो कि आपको टाइम टाइम लगा के फिर वो एग्ज़ाम सॉल्व कर सकते हो। इसमें आपको टाइम मैनेजमेंट का भी पता चल जाएगा कि इतने टाइम में आपको इतना मतलब इतने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, और फिर वैसे आप आगे बढ़ोगे तो धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट होते जाएगा। जैसे कि मैं, ये बहुत लंबा प्रोसेस होता है, थर्टी डेज़ या मतलब फोर्टी डेज़ आपको देने ही होते हैं एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए, तभी हो पाता है वो। और बी वन होने के बाद फिर ऐसा मतलब कुछ गैप नहीं करना आपको, डायरेक्टली अगर जो भी अपॉइंटमेंट मिल रहा है उसको लेके फिर एग्ज़ाम दे देनी है जल्दी से। अब बी वन के बाद जितना जल्दी एग्ज़ाम दे पाओगे उतना अच्छा होगा आपके लिए।
क्योंकि बीच वाला जो गैप होता है ना वो बहुत ही एक डिसएडवांटेज हो सकता है आपके लिए, क्योंकि फिर आपको इतना प्रिपरेशन में इतना इंटरेस्ट नहीं होता है, जितना ज़्यादा गैप गैप बढ़ जाता है उतना। तो इसलिए मैं ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आपका जैसे कि टेन या फिफ्टीन डेज़ आर ओके, अगर आपका मतलब प्रिपरेशन अच्छे से हो गया है तो, और फिर आप डायरेक्टली अपॉइंटमेंट लेके बुक कर सकते हो सीट एग्ज़ाम के लिए। तो अभी एग्ज़ाम का जो है, जैसे कि अपने प्रिपरेशन, तो मतलब आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, जैसे कैसे प्रिपरेशन करना और भी डिटेल्स में मिल जाएंगे। लेकिन फिर जब आप एग्ज़ाम का सीट बुक करते हो, जैसे कि छः I think centres है गोएथे इंस्टीट्यूट के, वहाँ पे आप एग्ज़ाम दे सकते हो। तो आपको सारे टाइल्स एक बार ही देने, आप सिंगल टाइल दे सकते हो, लेकिन मैं ये सजेस्ट करता हूँ कि एक ही बार दे दो तो फिर आपको ठीक रहेगा, कि उससे आपको बहुत हेल्प होगी, क्योंकि एक बार ही हो गया तो हो गया। ये इसमें लक फैक्टर भी होता है, और क्योंकि एक टाइल एक टाइल फिर वो बहुत टाइम चला जाता है, एक में एक ही बार दो और फिनिश करो। तो ऐसा मैं सजेस्ट करता हूँ कि अब वो अच्छा रहेगा। और फिर उसकी उसका जो सीट मिलने में भी थोड़ी दिक्कत आ सकती है आपको, जैसे मुझे आई थी, क्योंकि थर्टी डे थर्टी लोग को I think लेते वो उस एक मतलब वन एक महीने में एक ही बार एग्ज़ाम होता है। जैसे कि पुणे में मैंने दिया था, वहाँ पे एक महीने में एक बार एग्ज़ाम होता था तब, दो साल पहले। तो बहुत मुश्किल होता है क्योंकि बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं और फिर आपको सीट मिलेगी नहीं, क्योंकि उस टाइम पे अगर मिस हो गया तो फिर आपको वन मंथ और वेट करना है, या फिर दूसरे कहीं सिटी में जाके आपको देना पड़ता है। तो वो चीज़ें थोड़ी सी हेक्टिक हो जाती है, क्योंकि आपका कंसंट्रेशन फिर अगर आप दूसरे सिटी में जा रहे हो एग्ज़ाम के लिए तो फिर कंसंट्रेशन इधर उधर हो जाता है, और फिर क्योंकि आपको स्प्रेशन भी है, फिर हरन भी है, उसके लिए आपको काम रहना बहुत ज़रूरी होता है। इन छोटी छोटी चीज़ें लेकिन ये मैटर करती है आपको, जैसे कि आप एग्ज़ाम देते हो तब, क्योंकि फिर अगर आपका एक मार्क से भी रह गया तो फिर वो रहेगा, फिर बाद में आपको वापस से देना है। तो इन सब चीज़ों का अगर आप फोकस करते हो तो ऑब्वियसली हो जाता है। इतना भी डिफ़िकल्ट नहीं है जितना मैं इतना सीरियस होकर बता रहा हूँ, उतना डिफ़िकल्ट नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि बहुत ही सिंपल है। तो ये चीज़ें हैं। सीट बुक करने के लिए मैंने क्या ट्रिक मतलब यूज़ करी थी, जैसे कि उन वहाँ पे आपको मेल आता है कंफर्मेशन का कि इस दिन पे आपकी जो सी एप्लीकेशन स्टार्ट होगा एग्ज़ाम के लिए। तो अगर नौ बजे स्टार्ट बोला है उन लोगों ने तो आपको नौ बजे ही उसको फॉर्म को, गूगल फॉर्म को सबमिट करना है। अगर आप नौ बज के फिफ्टीन मिनट ट्वेंटी मिनट्स तक चले गए तो फिर आपका उस टाइम पे नहीं होगा, क्योंकि मतलब स्टार्टिंग के जो दो या तीन मिनट होते हैं ना, उसमें थर्टी मतलब सीट फुल हो जाती है। तो आपको नौ बजे ही बुक करना मतलब वो गूगल फॉर्म सबमिट करना है। तो या फिर आप सब रेडी रख सकते हो, आपके जो भी डॉक्यूमेंट जो भी इंफॉर्मेशन आप सब रेडी या फिर कॉपी करके रख सकते हो, सिर्फ पेस्ट करना है आपको। इन सब चीज़ें कुछ भी आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन आपको वो मिलना इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि वो दो या तीन मिनट आप लेट हो गया तो फिर आपका सीट चला जाता है। बहुत चीज़ें अभी I think बहुत अच्छी हो गई होगी, लेकिन मेरे मेरे टाइम पे तो वही था जब मैंने एग्ज़ाम दिया था तब। तो मेरा मैं, मुझे फ़र्स्ट आइटम में ही मिल गया था, लेकिन मुझे मेल बहुत लेट आया था, तो तो इसलिए मुझे कंफर्मेशन इतनी जल्दी नहीं मिला था एग्ज़ाम का। और तो इस ऐसी चीज़ें होती है। तो मैंने भी उनको मेल किया था कि मुझे अपॉइंटमेंट मिली है या नहीं, मुझे बताओ। फिर उन लोगों ने बहुत एग्ज़ाम के बहुत मतलब पहले थोड़ा सा इतना गैप नहीं था, तो उन लोगों ने बताया कि हाँ आपको सीट मिली है, तो ऐसा था। और फिर एग्ज़ाम के दिन पे बाकी के ऑब्वियसली प्रेशर होता है, मुझे भी बहुत प्रेशर था क्योंकि मुझे फ़र्स्ट अटेम्प्ट में ही क्लियर करना था, मेरे पास दूसरा ऑप्शन भी नहीं था क्योंकि बहुत लेट हो जाता था, फिर मुझे I think ये प्लेसमेंट भी नहीं मिलती Ausbildung की। तो उस चीज़ को आपको फोकस करना है, क्योंकि अगर आप एग्ज़ाम के लिए अगर आप एक बार फेल होते हैं तो ऑब्वियसली आप दूसरी बार दे सकते हो, लेकिन आपको फ़ीस भी दोबारा पे करनी है, वो भी आपको दिमाग में रखना है, क्योंकि फ़ीस आपको जितने बार आप एग्ज़ाम दोगे उतने बार और फीस भरनी है। तो फर्स्ट अटेम्प्ट में आप अगर पास करते हो तो वही आपके लिए ठीक रहेगा। मेरे टाइम पे I think eleven thousand fees थी बी वन के सर्टिफिकेट की एग्ज़ाम की। तो मैंने उतना I think मेरे फर्स्ट दो टाइल थे वो बहुत अच्छे गए थे। और ह्योरन में I think मेरा जो लास्ट क्वेश्चन था वो मैं बहुत ही मतलब बहुत ही कंफ्यूज था उसमें, लेकिन फिर भी मैंने ऐसे ही टिक कर दिया था। और थोड़ा बहुत इतना अच्छा नहीं था मेरा ह्योरन, और इसलिए जैसे मैंने पहले ही बताया बहुत डिफ़िकल्टीज आ रही थी मुझे, लेकिन फिर भी मैंने वो कंप्लीट कर लिया था। और स्प्रेशन की जो स्टोरी है वो बहुत मतलब I think आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्प्रेशन में कैसा होता है वो दो दो टीचर आगे बैठे होते हैं और फिर आप एग्ज़ाम देते हो उनके उनके मतलब वहाँ पे बैठ के, और आपको एक टॉपिक दिया जाता है उसके मतलब जो भी स्ट्रक्चर है अभी कैसा है मैं भूल गया हूँ कि क्या स्ट्रक्चर था एग्ज़ाम मतलब स्प्रेशन का कितने I think कितने कितने टाइम तक आपको बोलना I think दो तीन मिनट तक उसके ऊपर बोलना होता है वो टॉपिक के ऊपर, और एक कन्वर्सेशन करना होता है आपके पार्टनर के साथ। आपको पार्टनर कोई भी मिल सकता है जो भी आपके मतलब आसपास का जो भी नंबर है उसका। तो मेरे साथ जो है था उससे मैंने पहली बात कर ली थी, जब हम लोग फर्स्ट टू थ्री टाइल्स देते उसमें आपको एक आप पूछ सकते हो कि, कि वो आपके साथ ही होता है। तो मैंने उसको पूछ लिया था, तो उसने मुझे बताया था कि उसका बी टू चल रहा है, मतलब वो बी टू का है। और तो तभी मेरा थोड़ा सा मोटिवेशन था वो डाउन हो गया था, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि उसका बी टू चल रहा है और मैं अभी बी वन दे रहा हूँ तो ऑब्वियसली उसका प्रेशन तो अच्छा होगा ही। तो जब मैं एग्ज़ाम में गया तो वहाँ पे कैसे होता है एक्सप्रेशन में कुछ वर्ड्स होते हैं वो आपको यूज़ करने ही होते हैं। अगर उसमें से आप वो मिस करते हो ना तो वो आपके नंबर मतलब मार्क्स चले जाते हैं। तो लकीली वो एक भूल गया था आपका, मेरा आगे वाला जो पार्टनर था वो एक वर्ड भूल गया था और मैंने वही वर्ड को यूज़ करा था। तो ये ये चीज़ें भी, क्योंकि आपका पार्टनर है मतलब वो आपका अपोजिट है, आपको उसको उससे अच्छे अच्छे मार्क्स लाने हैं तो तभी आपको मतलब अच्छे मार्क्स आएँगे। तो ऐसी चीज़ें भी होती है, उन चीज़ों पे आपको फोकस करना है, जैसे आप डोमिनेंट रहो, उस कॉन्वर्सेशन में आप ज़्यादा बात करो और ज़्यादा वर्ड्स यूज़ करो, तभी आप उससे मतलब आगे मार्क्स अच्छे से मिलेंगे आपको। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती है, वो आपको फोकस करनी है। और बहुत सारी ट्रिक्स होती, हो सकती है, बहुत सारे चीज़ें हैं अभी इंटरनेट पे अवेलेबल, वो आपको, वो आप फॉलो कर सकते हो। ये मेरा एक्सपीरियंस था, क्या मैंने, मुझे एक्सपीरियंस आया था। तो उसके बाद I think दस दिन के बाद रिज़ल्ट आ जाता है ऑनलाइन, और गोएथे की वेबसाइट पे आप देख सकते हो कि आपका रिज़ल्ट क्या है। तो मुझे दो टाइम में सिक्सटी सिक्सटी मार्क्स आए थे। I think स्प्रेशन में मुझे अच्छे, सबसे अच्छे थे एटी टू, और लेजन जो श्राइबन था उसमें मुझे थे सिक्सटी सेवन, और जो लेजन और ह्योरन है उसमें मुझे सिक्सटी सिक्सटी मार्क्स आए थे। तो बहुत ही मतलब ऐसा था कि एक मार्क भी कम आता तो मैं अभी अभी यहाँ पे आपसे बात नहीं कर, कर रहा होता। तो ऐसी चीज़ें होती है, आपको कंसंट्रेट करना है उन चीज़ों पे कि आप पास हो पाओ, पास हो पाओ एटलीस्ट, तो अच्छा होगा आपके लिए और आपके फ्यूचर के लिए, मतलब जल्दी हो सकती है आपकी प्रोसेस। उसके बाद आता है फिर आपके पास सब चीज़ें होगी, अब बी वन हो गया आपका, ट्वेल्व का सर्टिफिकेट मतलब जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो सब चीज़ें है आपके पास। अब आते हैं उस पार्ट पे जब आपको करना है एप्लीकेशन स्टार्ट। तो अभी बनाना है आपको सीवी। तो सीवी के लिए क्या चाहिए? सीवी के लिए आपको एक मतलब कुछ फॉर्मेट, मैंने बहुत सारे मतलब I think तीन या चार वीडियोस होंगे सीवी के ऊपर, लेकिन उस पर क्या करना है, अगर सीवी आप बना रहे हो कुछ स्ट्रक्चर मत ढूंढो इंटरनेट पे या फिर ऐसा कुछ मत ढूंढो कि ऐसे सीवी बनाऊंगा तभी सिलेक्शन होगा, ऐसा नहीं होता। एक सिंपल सीवी बनाओ नॉर्मली जर्मन में और इंग्लिश में सेम सीवी, क्योंकि आपको शायद वीज़ा में दोनों सीवी मांग सकते हैं या फिर एम्प्लॉयर भी मांग सकता है जर्मन में या फिर इंग्लिश में। तो आप दोनों लैंग्वेज में सीवी बनाओ, उसके ऊपर सारी जो भी आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो आपने करा है वो उसको मेंशन करो, आपका जो भी एक्सपीरियंस है वो मेंशन करो। ऐसा नहीं कि आपको वो उसमें भी कंफ्यूजन होता है कि मुझे एक्सपीरियंस है लेकिन मुझे Ausbildung करनी है तो फिर मैं एक्सपीरियंस मेंशन करूँ या नहीं करूँ। उसमें चीज़ें ऐसी होती है कि जैसे कि आपने गैप दिखाया, जैसे कि आपको बहुत सारे, बहुत टाइम हो गया आपको बैचलर करके या फिर ट्वेल्थ करके और फिर अभी आपको Ausbildung करनी है तो उस क्वेश्चन के लिए रेडी रहो, उसका आंसर बना के रखो। मतलब बना के आई I mean कि ऑनेस्टली जो भी आपको करा है आपके उस गैप में तो उसके लिए रेडी रहो या फिर उस एजुकेशन को मेंशन करो या फिर गैप दिखाओ ही मत कि आपने कुछ करा नहीं है। तो आप स्टार्ट डायरेक्टली अभी Ausbildung करो और बीच में आपका एक्सपीरियंस है। तो इस, इससे आपको वो क्वेश्चन नहीं आएगा कि आपने बीच में क्या करा है। तो ये चीज़ें होती हैं। तो उन चीज़ों के हिसाब से आपका अच्छे से सीवी बना, बनाओ, उसमें सारी इन्फॉर्मेशन, आपका ईमेल एड्रेस और आपका जो भी मिस्टेक्स है वो आपको नहीं करनी, स्पेलिंग मिस्टेक्स, आपका लोकेशन, आपको जो भी लैंग्वेजेस आती है वो मेंशन करो। आपको इंग्लिश कितनी अच्छी है, जर्मन कितनी, जर्मन तो ऑब्वियसली आपके पास बी वन तक होगी। इंग्लिश को भी मेंशन करो, क्या कितने लेवल तक आप मतलब कितने अच्छे से इंग्लिश बोल पाते हो। तो इन सब चीज़ों को भी कंसिडर करते हैं जब आपको एक प्लेसमेंट दी जाती है Ausbildung के लिए तो। और अगर कोशिश करो कि अगर सेम फील्ड में आपको एक्सपीरियंस है तो आपको प्लेसमेंट मिलने का चांस, मिलने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। तो जैसे कि मेरा था, मैंने hotelmanagement में बैचलर करी है तो मेरा उसी फील्ड के रिलेटेड था, तो इतनी मुझे मुश्किल नहीं आई और शायद इसीलिए मुझे ये प्लेसमेंट मिली है। तो उसके बाद आते हैं मोटिवेशन लेटर, कवर लेटर जो भी है, जो भी आप बना रहे हो, तो उसमें भी वो चीज़ें है जैसे मैंने बहुत सा दो तीन वीडियोस में बोली है, आपको मेंशन करना आपका जो एक नॉर्मल होता है टेन या ट्वेल्व लाइंस का, इतना बड़ा नहीं। थ्री पैराग्राफ मैंने बनाए थे उसमें मोटिवेशन लेटर में। फर्स्ट पैराग्राफ में मैंने सारी मेरे बारे में इंफॉर्मेशन लिखी थी कि मैं क्या कर रहा हूँ, कैसा मतलब क्या क्या किया है मैंने और ये सब चीज़ें। सेकंड पैराग्राफ में मैंने ये बताया था कि मुझे क्या करना है, मतलब Ausbildung करनी है, क्यों करनी है, मेरा उसके पीछे का मोटिवेशन क्या है कि अगर मैं वो करूँगा तो मतलब क्या होगा, मेरे करियर में क्या ग्रोथ हो सकती है। और थर्ड पैराग्राफ में लिखना कि Ausbildung के बाद मेरा गोल क्या है, क्योंकि वो इम्पोर्टेंट होता है कि, कि आपको क्या करना चाहते हो आप Ausbildung, क्योंकि Ausbildung क्यों करना चाहते हो वो तो आपने सेकंड पैराग्राफ में लिख दिया, तो उसका आंसर थर्ड पैराग्राफ में है, क्योंकि उसी रिलेटेड आपका गोल होना चाहिए। क्योंकि Ausbildung के बाद क्या करना है आपको वो भी एम्प्लॉयर को पता होना चाहिए ना, वो भी देखता है कि आपका गोल क्या है, तभी आपको प्लेसमेंट मिलती है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती है वो फोकस करो आप, जैसे मैं हर बार बोल रहा हूँ छोटी छोटी चीज़ें, लेकिन ऑब्वियस मतलब ऑनेस्टली ये चीज़ें मैंने भी फॉलो करी थी और वही इम्पोर्टेंट होती है।
एक हम लोग बोलते कि बी वन सर्टिफिकेट चाहिए, एग्ज़ाम जर्मन लैंग्वेज चाहिए, ये सब ठीक है, वो मिलती है आपको अगर आप बहुत मेहनत करते हो तो। लेकिन जैसे ये छोटी एप्लीकेशन में जो छोटी चीज़ें मिस आउट कर जाते हो उसकी वजह से आपको प्लेसमेंट नहीं मिलता कभी, कई बार, क्योंकि अपने इतनी मेहनत करके बी वन या सब चीज़ें अभी इकट्ठा की है, जो डॉक्यूमेंट्स है वो सब, और अभी आप एप्लीकेशन प्रोसेस पे अच्छे से ध्यान नहीं दोगे या फिर उस पर कुछ चीज़ें मिस आउट कर जाओगे तो you will not get the placement. So that's the problem. And then फिर बाद में मैंने जैसे कि फॉलो किया वो एप्लीकेशन, जैसे मेरा मेरे पास फिर कवर लेटर, सीवी, वो सब चीज़ें रेडी हो गई। जैसे मैंने अप्लाई करा तो I think दो महीने के बाद मुझे मेरा जो कॉन्ट्रैक्ट आ गया था, फिर Vertrag Vertrag बोलते हैं। और फिर उसके साथ ही जो जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बोला था, अकोमोडेशन और फूड का जो डॉक्यूमेंट्स था वो, और जो इंश्योरेंस की जो चीज़ें मेंशन होती है उसमें, वो सब चीज़ें उसमें मेंशन थी। जो Vertrag मतलब आपको ऑलमोस्ट आपका सारा काम हो गया, कॉन्ट्रैक्ट बहुत ज़रूरी होता है Ausbildung के लिए। तो उसके बाद वीज़ा पे वीज़ा पे आते, क्योंकि आ, आपको एक कॉन्ट्रैक्ट मिल गया, आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। तो अब आते वीज़ा पे, क्योंकि आपको मतलब अभी जैसे कि आपका लास्ट चल रहा है ना, लास्ट के टेन वोर्स चल रहे हैं, आप कैसे समझ लो कि, क्योंकि वीज़ा का जो अपॉइंटमेंट है उसका कोई भरोसा नहीं होता, आपको दो महीने बाद भी मिल सकती है, एक महीने बाद मतलब जल्दी भी मिल सकती, दस दिन में भी मिल सकती है। तो मुझे I think one month लगा था उन सब चीज़ों में कि कैसा मतलब अपॉइंटमेंट लेनी है, क्योंकि मैंने इसके पहले कभी ट्राई नहीं किया था कैसे अपॉइंटमेंट लेते वो सब। तो मेरा फर्स्ट टाइम था, ये सब चीज़ें मैं सीख रहा था, आ, है, मतलब हर स्टेप पे मैं सीख रहा था कि कैसे अपॉइंटमेंट लेनी है, कैसे क्या खाना है वो सब। मुझे अप, मेरी अपॉइंटमेंट थी फिफ्थ ऑफ जनवरी को टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। तो फिर उसमें मैंने अपॉइंटमेंट, फिर वीज़ा पे आपको पता चल जाता है कि Ausbildung का जो वीज़ा है उसमें भी ये चीज़ हुई थी कि मैंने इंटर्नशिप वीज़ा में अपॉइंटमेंट बुक करी थी, लेकिन ऐसा नहीं है, आपको एम्प्लॉयमेंट वीज़ा में वो चीज़ अपॉइंटमेंट बुक करनी है, क्योंकि Ausbildung का वीज़ा एम्प्लॉयमेंट वीज़ा के रिलेटेड ही आता है, क्योंकि इंटर्नशिप के वाले में वो अलग है, प्रैक्टिकम या इंटर्नशिप वो वो वाला उसके लिए अलग डॉक्यूमेंट्स है, और जो ये जो है Ausbildung का वीज़ा उसमें अलग आपको डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। तो वो उस पर एक लिस्ट होता है, अगर आप जाओगे एम्बेसी के वेबसाइट पे, वहाँ पे आपको सारे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट मिल जाएगी, या फिर आप वीएफएस में फ़ोन करके बता मतलब पूछ सकते हो। तो वो सब चीज़ें मैंने वीएफएस मुंबई में दिया था इंटरव्यू।
उसमें भी था कि अब मैंने सारे डॉक्यूमेंट्स के तीन सेट बनाए थे, जैसे कि जो भी चीज़ें मुझे इम्पोर्टेंट है उस लिस्ट में थी सारे डॉक्यूमेंट्स में कि मैंने तीन सेट बनाए थे। उसमें था ट्रैवल इंश्योरेंस आपको बहुत ज़रूरी होता है जब आप, क्योंकि हेल्थ इंश्योरेंस का डॉक्यूमेंट्स आपके पास होता है कि आपको एम्प्लॉयर की तरफ से मिलने वाला है या जो भी है, उस वो तो होता है वो, लेकिन वो स्टार्ट germany में आने के बाद होता है। लेकिन आपको ट्रैवल इंश्योरेंस लगता ही है वीज़ा के लिए, तो वो कैसे लेते हैं? तो मैंने ऑनलाइन ही ले लिया था, आई थिंक दो तीन हज़ार में मिल जाता है आपको ट्रैवल इंश्योरेंस। तो उसमें भी आपको डेट फिक्स मतलब या दो या तीन महीने के स्पैन में डेट डालनी है, तो आपको अगर डिले भी हो जाए वीज़ा तो आपको वो उसको यूज़ कर पाओ आपके फ़्लाइट के अकॉर्डिंग। तो ऐसा होता है कि आपको जब वीज़ा के लिए आप जाते हो तब वहाँ पे अपने अगर मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आप वी एस वी एफ एस में प्रीमियम सर्विस ले लो, मतलब टू थाउजेंड एक्स्ट्रा जाते जाते हैं, लेकिन उसमें कैसा होता है फिर आपको बहुत हेल्प हो जाती है। फिर आपके जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको वो हेल्प करते हैं, वी एफ एस के लोग, ऑफिस मतलब जो भी ऑफिसर्स होते हैं वो लोग आपको हेल्प करते हैं कि कैसा करना है, क्या करना है और सबमिट कैसे करना है। आपका जो फॉर्म होता है वीज़ा का फॉर्म होता है वो भी अच्छे से सबमिट करो। मतलब फुल जो ये तो बेसिक से सबको पता होती है कि स्पेलिंग मिस्टेक्स नहीं करनी है वो सब। और आपका जो जर्मन लैंग्वेज, अगर वो लोग बोलते कि हमको भी यही डॉक्यूमेंट चाहिए तो उनको एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट सबमिट करो, जैसे कि आपका बी वन का सर्टिफिकेट अगर लोग वो लोग नहीं मांग रहे वीज़ा के, तो फिर आप सबमिट करो। मोस्टली वो मतलब पूछते हैं कि आपको जर्मन आती है या नहीं, ऐसे बेसिक क्वेश्चन पूछते हैं। अगर आपके कुछ अचीवमेंट्स है वो भी आप डॉक्यूमेंट सबमिट कर दो एक्स्ट्रा में, और उनको बोलो कि आपको एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, और फिर वो ले लेते हैं। उसके बाद तो नॉर्मल प्रोसेस है, फिर आप वो सबमिट करते हो सारे डॉक्यूमेंट्स, और फिर आपको आई थिंक मुझे ट्वेंटी फोर डेज़ में वीज़ा आ गया था। और वीज़ा आने के बाद फिर आप फ़्लाइट बुक कर सकते हो, या अगर आपको एम्प्लॉयर दे रहा है तो फिर आप एम्प्लॉयर के साथ कांटेक्ट कर सकते हो कि मुझे ऐसा मतलब वीज़ा मिल गया है और अभी मुझे फ़्लाइट बुक करनी है, तो कौन से टाइम पे बुक करनी है, क्या है। मेरा था, मुझे एम्प्लॉयर ने ही बुक करके दी थी, लेकिन जैसे मैं सातारा में रहता हूँ, जैसे कि पुणे से नज़दीक है वो, तो फिर लेकिन मुझे फ़्लाइट मिली थी दिल्ली टू फ्रैंकफर्ट की, तो मैंने पुणे टू दिल्ली फ़्लाइट खुद से बुक करी थी। तो ऐसी चीज़ें होती है, वो डिपेंड करता है आपके एम्प्लॉयर के ऊपर कि क्या तरीका है उसका आपको यहाँ पे लाने का। तो उन सब चीज़ों पे है, वो तो बेसिक चीज़ें वो आपको पता ही चल ही जाएगी। लेकिन ये थी मेरी पूरी जर्नी, जैसे मैंने क्या करा था कि और कैसी थी, आपको किन चीज़ों पे, छोटी छोटी चीज़ों पे फोकस करना है। तो ऐसा ही है। और आई थिंक सबको ऐसा ही एक्सपीरियंस आ सकता है अगर आप फॉलो करते हो हर मतलब जो भी आपका अभी कौन से स्टेप में हो मुझे नहीं पता। हर जो भी, जो जिस भी लेवल पे हो अभी आप, उस पर आपको उन चीज़ों को फॉलो करना है तो आपको इन फ्यूचर आपको चीज़ें इजी हो जाएँगी। एप्लीकेशन के बारे में मैंने बहुत सारे आई थिंक बहुत बार बोला भी है कैसे अप्लाई करना है। तो नॉर्मल है, जैसे किसी भी मोटिवेशन लेटर सब डॉक्यूमेंट्स आपके पास हो जाते हैं। आपके फील्ड के जो भी कंपनीज़ है उनको आपको मेल भेजना है और फिर वही आपको रिस्पॉन्स करते कि उनको चाहिए नहीं चाहिए। इनटेक के बारे में मैं मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई है कि इनटेक कब होता है और बहुत सारे वीडियोस में बताया है। I think last to last video मैंने बनाया था उसके बारे में कि इनटेक की जो रियलिटी क्या है, कैसा है। अगस्त में ही होता है इनटेक, उसके उसके पहले नहीं, मतलब क्या होता है कि आपको फिर सेकेंड ईयर में बिठा देते हैं या फिर मतलब उन चीज़ों का क्या डिटेल्स में मैंने एक वीडियो बनाया वो आप देख सकते हो कि क्या है। लेकिन मोस्टली ट्राई करो कि आपको अगस्त में ही मिले इनटेक और वो वही मेन इनटेक होता है। और तो ये सब चीज़ें हैं, तो ट्राई करो कि आपको एक अच्छा मतलब अच्छा प्लेसमेंट मिल मिल जाए Ausbildung में और फिर आप आगे की चीज़ें कर सकते हो। यहाँ की जो चीज़ें हैं कैसी चलती है, मैं और भी वीडियोस बनाऊंगा इन फ्यूचर की कॉलेज कैसा है और फिर कॉलेज के टीचर्स कैसे होते हैं, वो सब चीज़ें। सो इतना ही था। अगर कुछ चीज़ें मैंने मिस आउट करी हो तो आप कमेंट में बता सकते हो, जैसे मैं कमेंट पढ़ के तुरंत वीडियो बनाता हूँ, मोस्टली ट्राई करता हूँ। So thank you so much for watching videos. अगर आपको पसंद आ रहा है, आई थिंक फोर्टी मिनट्स का है, मैंने सिक्सटी मिनट्स बोला था लेकिन बहुत जल्दी हो गया। So thank you so much for watching videos. अगर आपको पसंद आ रहे तो please like it, please subscribe my channel. Thank you.